नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं जहां आज के इस एपिसोड में भूतहा हॉस्पिटल की कहानी बताएगे चलिए शुरू करते एक बहुत ही पुराने अस्पताल की कहानी है जो शहर के पुराने हिस्से में स्थित था लोग कहते थे कि वहां रात को अजीब चीखती आवाजें सुनाई देती थी और जिन्होंने वहां अपने आपको आत्म साथ करने का प्रयास किया वे कभी भी वापस नहीं लोटे एक रोमान्चक रात एक नौकर जिसे नए नियुक्ति किया गया था अस्पताल में अकेले ही काम कर रहा था वह अस्पताल के पुराने हिस्से में एक कमरे की तलाश में था जिसका दर्वाजा खुला होने पर भी उसे अंजानी चीजों की खुजली होने लगी बिना समझे उसने उसी किताब को अपने पास रख लिया रात के ढलते ही उसके सुपरस्ति में वह किताब खुद खुद खुल गई और अंजानी आवाजें उसे उसी कमरे में बंधक बनाने लगी उसकी धड़कने तेज होने लगी और वह अचानक उसी कमरे की ओर मुड़ा तो वह देखा कि किताब की पेजो पर खुद के निशान बन रहे हैं और वहाँ एक अंजान रुह उसे देख रही है उसकी भयभीत आवाजें पूरे अस्पताल में गूंज उठी और उसकी अचानक मौत हो गई लोग कहते हैं कि उस अस्पताल में आज भी रात को वही अजीब चीखती आवाजें सुनाई देती हैं जो किसी को भी डरा देती है हमें उम्मीद है कि आपको कहानी पसंद आई होंगी तो हो सब्सक्राइब करें लाइक करें धन्यवाद